सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं दोस्तों? मैं हूं Jas from Sam and Jas hair and makeup academy Mumbai.
चलिए आज एक और नया मेकओवर आप लोगों के लिए और बहुत ही कमाल का मेकओवर आप लोग देख सकते हैं। अगेन एल डैश एट नाइन ये कलर है Schwarzkopf का, इगोरा रेंज है एल डैश एट नाइन। इनका आपने पहले भी वीडियो देखा होगा। एक्चुअली आज ये दोबारा आए टचअप करने के लिए आए थे, रूट टचअप के लिए, और हम लोगों ने जो पहले कलर किया था, तो आज कैसे प्रोसीजर होगा जब हम लोग रूट टचअप करते हैं। देखिए अभी यहाँ पे बिफोर आफ्टर दोनों आपको नजर आ रहे हैं। बिफोर में ये हम लोगों ने दो महीने पहले किया था, दो महीने की इनकी ग्रोथ दिख रही है आपको, और दो महीने में इतना कलर फेड आउट हो चुका है। देखें आप लोग, बिल्कुल कलर बिल्कुल ब्लीड हो चुका है। आज हम लोग शुरू करेंगे दोबारा एल डैश एट नाइन के साथ काम शुरू करेंगे। इगोरा का कलर है, रेशो रहेगा वन इस टू वन। सबसे पहले हम लोग ट्वेंटी वॉल्यूम से मिक्स करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया रेशो है वन इस टू वन का। यहाँ पे हम लोग कलर को प्रॉपरली मिक्स करेंगे, प्रॉपरली। अच्छा, मिक्सिंग बहुत जरूरी है प्रॉपर, कोई भी उसमें ग्रेन्स नहीं होनी चाहिए, मतलब कलर आपका प्रॉपर मिक्स होना चाहिए। यहाँ पे हमारा रूट टचअप स्टार्ट हो चुका है और ये देखो आप लोग, सबसे पहले हम लोग ने प्रोफाइल से स्टार्ट किया। कुछ की पॉइंट्स देने वाला हूँ आप लोगों को, उसको पहले आपको लिखना है, बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग टचअप कर रहे हैं। अभी होता है कि हम लोग जब वर्जन बालों पे काम करते हैं तो उसका थोड़ा प्रोसीजर अलग रहता है, राइट। लेकिन अभी हम लोग यहाँ पे रूट टचअप करने आए हैं। क्लाइंट ने बोला ये कलर बहुत अच्छा लगा था, पहले का भी हम लोग ने किया था एल डैश एट नाइन, और क्लाइंट वाज वेरी हैप्पी। तो अभी हम लोग ने दोबारा वही कलर उनके बालों पे लगाना है और एल डैश एट नाइन हम लोग लगा रहे हैं ट्वेंटी वॉल्यूम से। जो भी मैं आपको की पॉइंट्स देने वाला हूं उनको लिखो ताकि आपके सैलून में आपको बहुत काम आए। ओके, सबसे पहले अगर यहाँ पे आप नोटिस करो कि फ्रंट का जो सेक्शन हम लोग ले रहे हैं वो थोड़ा बड़ा है, जो फ्रंट का हम लोग सेक्शन ले रहे हैं which is little bigger, right. तो अभी ये जो बिगर सेक्शन है, मतलब बिगर इन द सेंस के नॉर्मली हम लोग जो रेडियल तक लेके जाते हैं बाल, वो हमारे ईयर तक रहता है, लेकिन आप यहाँ का रेडियल देखो, ये पीछे तक लेके जा रहा हूं मैं, हमारे बैक एरिया तक, मतलब हमारे हेड के थोड़ा पीछे तक जा रहा है। ओके, सो एक तो ये पोर्शन मैंने बढ़ा लिया सबसे पहले, ताकि जो मैं पीछे का काम करूं, मतलब बैक साइड हेयर के जब काम करूं तो मुझे वहां पे स्पेस बहुत बड़ा ना मिले, सबसे पहला की पॉइंट। ओके, दूसरा, हमेशा जब भी मैं कलर के साथ काम करता हूं, मैं हमेशा बोलता हूं कि मैं आगे से शुरू करता हूं, I always start from the front. मैं कभी भी काम शुरू करूंगा कलर के साथ, कभी भी काम शुरू करता हूं फ्रंट से। तो यहाँ पे भी जो रूट टचअप आप देख रहे हो वो भी हम लोग फ्रंट से ही शुरू कर रहे हैं। यहाँ पे आपने नोटिस किया मैंने ईयर कैप भी लगाया। ईयर कैप क्यों लगाया? ताकि कान पे कलर ना जाए। आप कितना भी बचाओ, रेड कलर है और हमारी जो मॉडल है she is very fair, तो उनको थोड़ा भी कुछ लगता है तो इमीडिएटली नजर आता है, because she is very very fair. और uh, पहली चीज इसलिए कलर हम लोगों ने इनके ऊपर किया। दूसरा, she is little bold to carry all that.
हर क्लाइंट ये कैरी नहीं कर सकता कलर, बोल्ड जितने भी क्लाइंट्स हैं वो ही कैरी कर सकते हैं। तो आपको ये जब कलर आप करना है तो आपको ये ध्यान रखना है। तीसरा, रेड कलर आप किसी भी स्किन टोन पे कर सकते हो, जैसे हमारी मॉडल तो खैर बहुत ही फेयर है, लेकिन आप इसको वीटिश पे कर सकते हो, आप इसको डार्क स्किन टोन पे भी कर सकते हो। फिर भी एक चीज और यहाँ पे भी नोटिस करो, क्योंकि अभी मैं लेफ्ट साइड पे हूँ, लेफ्ट साइड का भी जो हमारा सेक्शन ले रहा हूं मैं काफी बड़ा ले रहा हूं, बिल्कुल पीछे तक लेके जा रहा हूं। आप नोटिस करो इसको, राइट। और फ्रंट के बालों पे आप देख रहे हो और सेक्शन पूरा नहीं आ रहा, क्योंकि आगे के जो इनके बाल हैं फ्रंट के काफी बेबी हेयर है, इसलिए वहां पे पूरा नहीं आ रहे थे, इसलिए हम लोगों ने बेबी के हेयर के ऊपर ही कलर को किया। तो आप सेक्शन देख रहे होगे पीछे ही रह रहा होगा, एक इंच पीछे। अभी के जो सेक्शंस आ रहे हैं दीज आर ओके. तो अभी के जो सेक्शंस आ रहे हैं वो आ रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट। देखो आप आगे तक आ रहे हैं, जहां तक बेबी बाल थे तो वहां पे सेक्शन आगे तक नहीं आ पा रहा था। के ऊपर हम लोग ईयर कैप लगाएंगे, ताकि अभी हम लोग लेके लगाने वाले हैं ईयर कैप, ताकि कलर ना लगे। की पॉइंट एक और दे रहा हूं आपको, कभी भी कलर कम मत लगाओ। आपको एक अच्छा कलर का रिजल्ट चाहिए, ऐसे छुलाओ मत कलर को, थोड़ा सा लगाओ। अगर आपको ग्रे कवरेज करने हैं, अगर आपको आम, कोई भी कलर प्रॉपर चाहिए तो उसमें कलर आपको थोड़ा सा ज्यादा लगाना पड़ेगा, इस चीज का आपको ध्यान रखना। स्किन टोन पे अगर कलर लगता है तो वहां पे गीला कॉटन रखो, गीला कॉटन रखने के बाद साथ के साथ उसको साफ करते रहो। हम भी यहाँ पे साथ के साथ साफ कर रहे थे, स्किन पे काफी कलर लग रहा था क्योंकि हम लोग को पूरा कवर करना है फ्रंट तक, तो वहां पे हम लोग को ये ध्यान रखना पड़ेगा। आई होप यहाँ तक समझ में आया होगा। अभी हम लोग पीछे की साइड का काम शुरू कर रहे हैं। अगर अभी हम लोग पीछे की साइड में काम शुरू कर रहे हैं तो पीछे की साइड में अगर आप देखोगे तो हमें जो सेक्शन है बहुत ज्यादा ब्रॉड नहीं मिला, जो उसकी विड्थ है वो बहुत ज्यादा ब्रॉड नहीं है। तो उससे क्या हो रहा है कि मैं फटाफट फटाफट छोटे सेक्शन को लेके ही अपना एप्लीकेशन कर रहा हूं। और यहाँ पे सबसे पहले मैंने आगे से शुरू किया और अभी हम लोग जो एप्लीकेशन कर रहे हैं वो पीछे से शुरू कर रहे हैं। कलर प्रॉपर भर के लगा रहा हूँ, कम नहीं लगा रहा हूँ। L dash eight nine Schwarzkopf का कलर है, रेड कलर, बहुत प्यारा कलर आता है, which is very beautiful colour. तो उसका आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप ये काम करते हो तो आप बिल्कुल क्लाइंट अगर बोलता है Schwarzkopf कंपनी का कलर्स यूज करो, वुड बी बेटर। अभी अगर मैं बात करूं एल डैश एट नाइन जो कलर है ये है रेड वायलेट, इसमें वायलेट भी है, वायलेट की इंटेंसिटी थोड़ी सी कम है और एट मतलब जो रेड कलर है वो काफी इंटेंस है क्योंकि एट पहले आ रहा है। ओके, बट कलर बहुत प्यारा है। अगर आपके पास कोई क्लाइंट आता है बिंदास इसको आप लगाओ ट्वेंटी वॉल्यूम से स्कैल्प पे और बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। अगर वर्जिन बाल है तो आप बिल्कुल फोर्टी वॉल्यूम से स्कैल्प पे लगाना।
यहाँ पे हमारा रूट टचअप हो चुका है इगोरा कलर, जैसे कि आप देख सकते हो, और यहाँ पे रेशियो इसका लिखा हुआ है वन इस टू वन। हर ट्यूब के ऊपर लिखा होता है तो इतना टेंशन की जरूरत नहीं है। कोई भी रेड कलर हो वैसे तो आपको one is to one ratio से ही करना है। यहाँ पे जैसे आपको मैंने बताया कि कलर ऑलरेडी इनका हमने पहले किया था दो महीने पहले, तो आज फिर हम लोग इनका टचअप कर रहे हैं। साथ में जो हमने पहले का कलर किया था जो ब्लीड आउट हो चुका है उसको हम दोबारा से अप्लाई कर रहे हैं, दोबारा से डिपॉजिट कर रहे हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी केमिकल ट्रीटेड बाल है, केमिकली मतलब हमारा पहले का रेड कलर ही किया हुआ है, रेड वॉयलेट कलर ही किया था लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा, दोबारा हम लोग कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको एक चीज समझनी है कि कभी भी री करना है तो यहाँ पे 40 वॉल्यूम लगाने की जरूरत ही नहीं है। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे हमने ऑलरेडी पहले रेड कलर किया था, राइट। रेड कलर इस क्लाइंट का हम लोगों ने आ, आज से दो महीने पहले किया था, जिसका रूट टचअप आज कराने आए हैं क्लाइंट। मतलब दो और डेढ़ डेढ़ महीने या दो महीने पहले हम लोग ने किया था। तो अभी दोबारा क्लाइंट आए हैं, दोबारा आकर के ये दोबारा हम लोग उनके बालों पे एल डैश एट नाइन कर रहे हैं, मतलब रेड वॉयलेट कर रहे हैं। तो हम लोग जो लेंथ पे कलर लगा रहे हैं वो हम लोग ट्वेंटी वॉल्यूम से मतलब सिर्फ डिपॉजिट कर रहे हैं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, ओके। यहाँ पे भी आप देखो मैं आगे से ही शुरू कर रहा हूँ, I have started from the front. इसका ध्यान रखो, आप कभी भी काम करते हो स्टार्ट फ्रॉम द फ्रंट. बार बार बोल रहा हूँ, कलर का काम कर रहे हो आगे से ही शुरू करना, वो भी वेरी वेरी गुड, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा अगर आप आगे से काम शुरू करेंगे तो। मतलब ऑलवेज रेडियल से फ्रंट हेयर पे आप काम करोगे और पीछे की साइड में जब आप जाते हो, बैक हेयर पे जब आप जाते हो, बैक हेड पे जब आप जाते हो तो आप बाद में करो, ओके। अभी आप नीचे नीचे देखो इनके काफी ज्यादा डल बाल हो रहे हैं, तो वहां पे मैं इतना एप्लीकेशन नहीं कर रहा, इसी कलर को मैं नीचे लेके जा रहा हूँ, यहाँ पे इसका ध्यान रखना है। अच्छा एक चीज और मैं बोलूंगा इसमें, इसका भी ध्यान रखो। सबसे यहाँ पे आप देखो मैं सेक्शन ले रहा हूँ, सेक्शन लेने के बाद मैं पहले उसको टेंगल फ्री कर रहा हूँ, ओके। बहुत बड़ा सेक्शन नहीं ले रहा, छोटे छोटे सेक्शन ही ले रहा हूँ, लेकिन उसको पहले टेंगल फ्री करता हूँ। टेंगल फ्री करने के बाद फिर उसके बाद कलर अप्लाई कर रहा हूँ उसको बार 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 देखो, पहले tangle free, tangle free, tangle free, उसके बाद मैं अप्लाई कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कलर अगर आपको अच्छा चाहिए तो पहले आपका टेंगल फ्री होना चाहिए ताकि प्रॉपर हम इमल्सिफाई कर सकें। और यहाँ पे एक चीज और लिखो, यहाँ पे जो टाइमिंग रहेगी वो रूट्स के हिसाब से रहेगी, लेंथ के हिसाब से नहीं रहेगी, इसका भी ध्यान रखो। अभी जैसे Schwarzkopf का ये कलर है, इसको हम लोग 40 टू 45 मिनट्स हम लोग बालों पे रखते हैं, 40 से 45 मिनट, 40 टू 45 मिनट्स हम लोग रखते हैं इसको बालों पे। अभी एक चीज आपको समझना है यहाँ पे, 40 टू 45 मिनट्स जो टाइमिंग रहेगी वो स्कैल्प से रहेगी, लेंथ से नहीं रहेगी। अभी जैसे हमने इमीडिएटली काम खत्म किया, मतलब रूट टचअप हम लोग ने इमीडिएटली खत्म किया और कलर मिक्स किया, तो उसमें हमें दोबारा रीअप्लाई करने में 10 मिनट लगे, प्रिपेयर करने में, क्लाइंट को बिठा के दोबारा स्टार्ट करने के लिए। यहाँ तक I hope आपको समझ में आया होगा। ओके, तो 10 मिनट के बाद में हमने स्टार्ट किया, तो मतलब हमारे पास रह गए 35 मिनट्स। ये पूरी एप्लीकेशन जो है हमारी लेंथ की, उसको हमें 15 मिनट लगे थे पूरे बालों पे एप्लीकेशन करने में। तो निकल गया इसका मतलब 25 मिनट्स, 15 मिनट एप्लीकेशन, 10 मिनट कलर मिक्सिंग करने में, प्रिपेयर करने में। तो टोटल अभी कितना टाइम बचा हमारे पास? 45 मिनट्स में से हमारा 25 मिनट्स निकल चुका है। तो मतलब ये जो कलर रहेगा बालों पे सिर्फ 20 मिनट्स के लिए रहेगा, more than enough. Is that clear everyone? तो कभी भी आप लोग रूट टचअप, मतलब अब ऐसा नहीं है कि लेंथ से कलर आपको देखना है कि लेंथ पे मैंने अब अप्लाई करके काम फिनिश किया, अब मैं वॉश करूंगा, वो टाइमिंग नहीं देखनी है। अगर आप लोग को इसकी थोड़ी भी कंफ्यूजन होता है तो आप लोग चैट बॉक्स पे डालना, कमेंट बॉक्स पे डालना, मैं आप लोगों को उसका आंसर दूंगा। लेकिन हमेशा ध्यान रखो, कभी भी आप लोग काम करते हो, अगर आप लोग लेंथ पे, मतलब रूट टचअप, क्योंकि यहाँ पे मेरा मेन है रूट्स, ये जो बाल है ऑलरेडी कलर्ड बाल हैं, पिगमेंट्स फटाफट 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 काम करेंगे, कलर प्रॉपर आ जाएगा। ओके, तो आपको क्या करना है, जो हमने रूट टचअप किया है, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने 1 बजे अपना काम पूरा कर लिया, 1 बजे रूट टचअप मेरा पूरा हो गया, तो अब मेरा जो वॉश होगा वो कितने बजे होगा, 1:45 पे। Is that clear? 1:45 पे मेरा वॉश होगा। लेंथ पे कितनी देर में भी मेरा एप्लीकेशन होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि लेंथ पे आप बहुत आराम आराम से करो, आप देख रहे हो काम बहुत फास्ट करना है आपको। मैं यहाँ पे आपको सिंगल हैंडेड इसलिए दिखाता हूँ काम, ताकि आपको समझ में आए कि आपको सिंगल हैंडेड सैलून में काम करना है। मैं यहाँ पे चाहूँ तो मैं यहाँ पे 2-3 लोगों को और भी हेल्प ले, ले सकता हूँ, लेकिन आप देख रहे हो मैं आप लोगों के लिए सिंगल हैंडेड काम कर रहा हूँ, ताकि आपको आइडिया हो कि जब मैं सिंगल हैंडेड काम कर रहा हूँ तो मुझे कैसे करना है, मेरे को सेक्शंस कैसे बनाने हैं, एप्लीकेशन कैसे करना है। ओके, सो हेल्पिंग हैंड्स होने चाहिए, लेकिन आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए सिंगल हैंड की। एक चीज और इसमें नोटिस करो कि मैं यहाँ पे ये फॉइल पेपर्स लगा रहा हूँ, बड़े वाले फॉइल, ये, ये बहुत थिक वाले फॉइल पेपर्स नहीं है, तो इसको मुझे क्योंकि कवर नहीं करना, ताकि आपकी कटिंग शीट गंदी ना हो, आपकी चेयर गंदी ना हो, और वो आप एक थोड़ा सा प्रोटेक्शन का काम कर देता है बस, ताकि वो जो कलर है वो आपके कटिंग शीट पे या केप जो हमने लगाया, कलर केप जो हम लोगों ने लगाया कटिंग शीट के ऊपर, तो थोड़ा सा आपके कटिंग शीट को भी प्रोटेक्ट करता है, कटिंग चेयर को भी करता है, राइट। तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो आप ये फॉइल पेपर लगा सकते हो। और एक चीज को नोटिस करो, यहाँ पे मेरे हाथ में जो टेल कोम है राइट साइड पे, वो कंटिन्यूसली मेरे हाथ में ही है। मैं बार बार ऐसा नहीं है कि टेल कोम नीचे रख रहा हूँ फिर टेल कोम को ले रहा हूँ, ऐसे नहीं कर रहा मैं।
इसको थोड़ा ध्यान रखो इस चीज को कि जितने भी प्रोफेशनल्स हैं, जैसे सिजर्स हो गए, टेलकॉम हो गया, ये हाथ में ही रहते हैं, ये कभी भी आप नीचे नहीं रखते। Is that clear everyone? तो इसको आप लिखो, ये जो की पॉइंट्स दे रहा हूँ ये आप लोग के बहुत काम आने वाले हैं, ये सैलून के काम को बढ़ाने के लिए बहुत काम आएंगे, तो इसका ध्यान रखना है आपको। टेलकॉम हाथ में रहना चाहिए। सिर्फ आपने यहाँ पे देखो, टेलकॉम से क्या मेरे को बेनिफिट हो रहा है, जो मेरी टेल है वो मेरे सेक्शन निकाल रहा है, और जो मेरी टीथ हैं इसके टेलकॉम के वो मेरे टेंगल फ्री कर रहा है। और ब्रश फटाफट ले रहा हूँ, लगा रहा हूँ, टेलकॉम मेरे कंटिन्यूसली हाथ में, दोनों चीज मतलब ब्रश एट ए टाइम मेरे हाथ में ब्रश भी है राइट हैंड पे, और राइट हैंड पे मैंने टेल कोम को भी रखा हुआ है। तो आपको इसका ध्यान रखना है और इसी भी काम करना है। I hope यहाँ तक भी समझ में आया होगा। बाकी क्योंकि मैं डिपॉजिट कर रहा हूँ इसलिए मैंने 20 वॉल्यूम लिया लेंथ पे भी। अगर ये वर्जिन बाल होते, फिर लिखो इसको, ये भी की पॉइंट है, अगर ये वर्जिन बाल होते और आपको बहुत अच्छी इस पे इंटेंसिटी चाहिए रेड कलर की, तो मैं 40 वॉल्यूम से लेता हूँ one is to one ratio. यहाँ पे 20 वॉल्यूम इसलिए ले रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कहीं आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो, यहाँ क्यों ले रहा हूं मैं, why I am taking this 20 volume on this length, because यहाँ पे मैं रीएप्लीकेशन कर रहा हूँ, बालों को दोबारा एनहेंस कर रहा हूँ, रेड कलर को दोबारा डिपॉजिट कर रहा हूँ। जैसे मैंने आपको बताया रेड वायलेट का ये कॉम्बिनेशन है। रेड होता तो बहुत ज्यादा वाइब्रेंट हो जाता है, रेड वायलेट, वायलेट क्या करता है, थोड़ा सा दबा देता है कलर को, तो बहुत ज्यादा ऐसे उठा हुआ कलर नहीं आता, थोड़ा सेटल आता है। तो रेड में थोड़ी इंटेंसिटी आई तो थोड़ा रेड कलर जो है वो थोड़ा एक उसमें इंटेंसिटी के साथ आता है। रेड वायलेट कलर Schwarzkopf का बहुत अच्छा है, अगर आप लोगों को करना है तो आप बिल्कुल इसको कर सकते हैं। I hope यहाँ तक आपको काफी कुछ समझ में आया होगा, काफी क्लियर हुआ होगा, और इस वीडियो को आपको शेयर करना है। आ, बाकी ऐसी बहुत सारे हम लोग के जो प्रैक्टिकल्स होते हैं हमारी एकेडमी में होते रहते हैं, आप बिल्कुल आए हमारे मुंबई की अकेडमीज में, आप आके ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे जो हम लोग वॉश कर रहे हैं स्कैल्प से 45 मिनट्स के बाद में किया है, और लेंथ से अगर मैं देखूं अप्रोक्सीमेटली 20 मिनट्स के बाद, लेकिन कलर बहुत अच्छा आएगा I am sure. अभी हम लोग करेंगे वॉश। वॉश हमेशा ग्लव्स पहन के करो आप लोग, which is also very very important. और आप देख रहे हो कि यहाँ पे हम लोग इसको इमल्सिफाई कर रहे हैं वॉश के टाइम पे, स्कैल्प को प्रॉपर इमल्सिफाई कर रहे हैं, इमल्सिफाई इमल्सिफाई प्रॉपरली। जैसे आपको पता है हमेशा कलर कट्स the colour, तो अगर आपके स्किन पे कलर आता है और उसी कलर को आप जिस तरीके से अभी हमारे यहाँ पे जो ये हेयर वॉश कर रहे हैं मिस्टर फैजल, या हमारे वर्सोवा अकेडमी के फैकल्टी हैं, टीचर हैं, बहुत ही अमेजिंग टीचर हैं। तो mister Faizal is washing right now, he is helping me. तो यहाँ पे आप देखो कि इनका जो फिंगर टिप है उससे पूरे स्कैल्प के ऊपर ये राउंड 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 अपने फिंगर्स के साथ कर रहे हैं, जिससे कि उनका जो कलर रेड कलर स्कैल्प पे आया होगा वो कलर कटिंग हो जाएगा। ये आपको एक ध्यान रखना है। आपके पास में कलर करते टाइम पे पूरी हर चीज आपके पास रेडी होना चाहिए। और यहाँ पे जो मैं हेयर वॉश करूंगा वो भी मैं कलर प्रोटेक्शन शैम्पू और मास्क से ही करूंगा। फिर वो आपके पास किसी भी कंपनी का, जरूरी नहीं है कि आप Schwarzkopf का ही करो। अभी देखो हम लोग लेंथ को भी, ये जो लेंथ है उसको भी हम लोग इमल्सीफाई कर रहे हैं, प्रॉपर इमल्सीफाई। तो आपको लेंथ को भी करना है, स्कैल्प को भी करना है, और शैम्पू कंडीशनर जो आपको यूज करने हैं वो कलर प्रोटेक्शन शैम्पू ही यूज करना है, वो किसी भी कंपनी का हो सकता है। I hope यहाँ तक भी मैं आपको समझा पाया होऊंगा। और अभी हम लोग देखेंगे थोड़ी देर में रिजल्ट। तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे डालिएगा कि आज का ये जो सेशन है आपको कैसा लगा। इसको वीडियो को शेयर करना आप जरूर, क्योंकि शेयरिंग is caring हमेशा Sam मैम बोलते हैं, तो इसको शेयर जरूर करो। And this is the final result. I hope आपको आज का ये लुक भी बहुत अच्छा लगा होगा, काफी कुछ लर्न किया होगा आपने इस L dash eight nine colour से। कमेंट बॉक्स पे डालिए, मैं जरूर देखता हूँ आप लोगों के कमेंट्स, मैं जरूर पढ़ता हूँ आप लोगों के कमेंट्स, तो मैं जरूर पढ़ता हूँ, तो आप लोग जरूर अपने कमेंट्स डालिएगा। बाकी आप लोग मुंबई आए, मुंबई आकर के अकेडमी ज्वाइन कर सकते हैं, अकेडमी नहीं आ सकते तो online class करो। Makeup के भी अभी काफी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, पता करो। घर बैठे बैठे सिखा रहा हूँ आप लोगों को, कहीं आने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप आ सकते हो प्रैक्टिस के लिए तो अकेडमी जरूर आओ, बाकी online class करो, बहुत मजा आने वाला है, बहुत कुछ मिलने वाला है। जो नंबर आपको दिख रहा है इसी नंबर पे whatsapp करो, कॉलिंग नहीं है, whatsapp करो और पता करो कोर्सेज के बारे में। We are going to wait for you. Thank you so much for watching this. Love you all, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।